Muizzu के यहां एक क्राइसिस हो गया
कि Maldiv में अब खाने के लाले पड़ने लगे हैं।
अपने bharat विरोधी रुख के लिए बदनाम Maldiv के राष्ट्रपति Mohamed Muizzu अब नरम पड़ते हुए दिख रहे हैं।
Maldiv में खाने के सामान की कमी होने लगी है, जिसके चलते सामानों के दाम आसमान छूने लगे हैं।
फूड का शॉर्टेज हो गया वहां पे।
bharat से मदद का हाथ आगे बढ़ा रहे हैं।
वही Maldiv जिसपे कुछ दिन पहले आउट इंडिया का ट्रेंड था, आज हेल्प इंडिया का ट्रेंड वहां पे दिखाई दे रहा है। उनके प्रेसिडेंट ने हेल्प मांगी है इंडिया।
कभी कभी तो यकीन जाने ऐसा लगता है कि सियासतदान शायद अवाम को बेवकूफ समझते हैं, पागल समझते हैं कि अवाम तो है ही पागल।
स्थानीय मीडिया की माने तो Maldiv में चिकन के दाम में अचानक उछाल आया है, कीमतें सौ फीसदी तक बढ़।
हम क्या करें, कर्जे ना ले तो कर्जे के बगैर ये मुल्क चल नहीं सकता है।
Muizzu को बोनलेस चिकन नहीं मिल रहा, वहां पे चिकन की कमी हो गई तो इन्होंने छाती पीटना शुरू कर दिया।
इसके पीछे bharat है, इसके पीछे इसराइल है, इसके पीछे अमेरिका है।
शर्म आनी चाहिए, शर्म से डूब मरना चाहिए। क्या ये रवैया मुहज़्ज़िब कौमों में कभी देखा है? क्या ऐसे करती है मुहज़्ज़िब कौमें?
लो।
इंडिया ने थोड़ा बहुत आर्म ट्विस्टिंग तो किया है Maldives का कि वो दोबारा लाइन पे आए हैं, ऐसे ही नहीं आए, कुछ तो हुआ है बिहाइंड द सीन्स कि वो वापस लाइन पे आए।
अभी जुमा जुमा आठ दिन हुए हैं हुकूमत बने हुए और आपने bharat के साथ तिजारत की बातें भी करनी शुरू कर दी और आगे से वो जो भारतीय वज़ीर खारजा ने बात की है, क्या करूं, अफसोस होता है।
यही लोग जो एक टाइम पे कहते थे कि इंडिया के जो फौजी हैं वहां पे उनको निकालो, इंडिया आउट, इंडिया आउट। अब क्या हुआ? अब क्या हुआ भाई muizzu, स्वाद आ गया।
Maldiv कभी आउट इंडिया कभी हेल्प इंडिया, क्या कहना चाहेंगी? अभी खबर ये आ रही है और काफी ज्यादा सुनने में आ रहा है कि Maldiv के प्रेसिडेंट ने प्रॉपर हेल्प मांगी है इंडिया से, ये भी बोला है कि भाई इंडिया तो हमारा करीबी तरीन दोस्त है, करीबी तरीन साथी है। क्या कहना चाहेंगे इसके ऊपर? फिर उसके बाद जर्मनी की बात करेंगे।
हाँ जी, हाँ जी, इकतीस जनवरी को जितने भी ब्यूरोक्रेट, डिप्लोमेट, अपोजिशन Maldives की अपोजिशन पार्टी जो है, अपोजिशन लीडर्स जो हैं, और यहाँ तक के जो Maldives के प्रेसिडेंट हैं muizzu, उनकी पार्टी के सारे लोग, लोगों ने भी अपने पार्लियामेंट में बैठ करके ये बात कहा कि उन्हें muizzu को bharat के प्रधानमंत्री modi जी से माफी मांग लेनी चाहिए। उसके बाद तीस जनवरी को फॉरगिवनेस का एक गैजेट रखा गया Maldives के पार्लियामेंट में कि भैया माफी मांगो, ऐसे ही हम बर्बाद हो चुके हैं, अब कहीं ऐसा ना हो कि पाकिस्तान की तरह कटोरा हाथ में लेना पड़े, उससे पहले माफी मांग लो। और उसके बाद फिर मात्र 59 आवर्स पहले Maldives के जितने भी ब्यूरोक्रेट हैं, एक बंद कमरे में मीटिंग हुई और कहा गया अपोजिशन लीडर से लेकर के जो अभी Maldives के प्रेसिडेंट है उनको बिठा करके ये बात बताई गई कि भले आप चाइना से मिल लो, भले आप पाकिस्तान को हवा दे दो, भले आप किसी से भी बात कर लो, लेकिन bharat से ये जो मनमुटाव है अगर इसको आपने ठीक नहीं किया तो Maldives बच नहीं पाएगा।
इसका नाम है Mohamed Muizzu, और अगर आप सुनेंगे तो आपको हंसी आ जाएगी। Muizzu के यहां एक क्राइसिस हो गया, ठीक है जी, और क्राइसिस क्या हुआ है कि बोनलेस चिकन नहीं मिल रहा। ये देखो, <laughs> मुइजू को बोनलेस चिकन नहीं मिल रहा, वहां पे चिकन की कमी हो गई तो इन्होंने छाती पीटना शुरू कर दिया। यही लोग जो एक टाइम पे कहते थे कि इंडिया के जो फौजी हैं वहां पे उनको निकालो, इंडिया आउट, इंडिया आउट। अब क्या हुआ, अब क्या हुआ भाई मुइजू, स्वाद आ गया, मजा आ रहा है। ये देखो क्या कहता है कि फूड का शॉर्टेज हो गया वहां पे। चाइना तो तुम्हारा दोस्त था, चाइना तो तुम्हारे तीस अड़तीस कितने आइलैंड ले लिए चाइना ने किराए पे, लॉन्ग टर्म लीज, नॉट किराया, लॉन्ग टर्म लीज पे ले लिए चाइना ने तीस पचास साल के लिए तुम्हारे इतने आइलैंड। चाइना तो तुम्हें पैसे दे रहा है। ओ भाईजान, जब चाइना तुम्हें पैसे दे रहा है तो तुम्हें क्या चाइना मुर्गा नहीं दे सकता तुम्हें? कह रहे हैं साहब बोनलेस चिकन नहीं है हमारे पास, चाइना से चिकन मंचूरियन मांग लो, चिल्ली चिकन मांग लो, चिकन मोमो मांग लो, कोई भी चाइनीज चाइनीज मुर्गा मांग लो। कहना कि ठीक है मुर्गा नहीं है, तुम सीधा वहां से डिमसम ही भेज दो हमारे पास, मंचूरियन ही भेज दो हमारे पास। ये देखो अदादू मीडिया रिपोर्ट, एक वहीं की है अदादू मीडिया, वो कहती है price of boneless chicken in Maldives has increased by 100%, सौ प्रतिशत महंगा हो गया, सौ प्रतिशत महंगा। यानी कि अगर पांच सौ रुपए का था तो हजार पांच सौ रुपए में ऐसे ही बोल रहा हूं, मुझे नहीं पता वहां पे चिकन का क्या रेट है, लेकिन पांच सौ रुपए किलो था वो हजार रुपए किलो हो गया। अच्छा, several wholesale and retail vendors and वाले are facing shortages due to delayed shipments, sounding alarm bells. अच्छा, शिपमेंट डिले हो गई। दोस्तों, एक ऐसा मुल्क जिसकी चिकन उगाने की औकात नहीं है, या उगाते हैं क्या करते हैं जो भी चिकन की पोल्ट्री फार्मिंग होती है उसकी औकात नहीं है, वो इतने बड़े वचन कैसे बोल गया यार इंडिया आउट, मतलब मुझे समझ में नहीं आता। अबे तुम मुर्गा नहीं पाल सकते, तुम मुर्गा नहीं पाल पा रहे, अब मुर्गा नहीं है तो जाहिर सी बात है अंडे भी नहीं होंगे। इनका जो ये इतने अजीब से हैं ये Mohamed Muizzu, शिपिंग रूट्स चेंज हो गए तो इनके मुर्गा खाना लोगों ने बंद कर दिया, बोला कि नहीं साहब शिपिंग रूट्स चेंज हो गए हैं। टू और three months to fully address shortage of boneless chicken. अब तीन महीने लग जाएंगे कम से कम, बोनलेस चिकन नहीं आ रहा भाई यहां पे, क्योंकि इनका चिकन आता है ब्राजील से, जो दुनिया का सबसे लार्ज चिकन सप्लायर है। अब पायरेट्स जो हैं, जो समुद्री लुटेरे हैं, उनकी नजर मुर्गे पर है। अब देखो यार, जो, जो समुद्री लुटेरे हैं ना, उनकी नजर चिकन पे है। जो सोमालियन पायरेट्स हैं, कोई और समुद्री लुटेरे हैं, उनको पता लग गया। वो पूछता है अपनी वाइफ से कि बेगम तुम शाम को क्या खाती? वो कहता है मुर्गा खाती। तुम मुर्गा खाती? अच्छा, Maldives के लिए एक जहाज आती ब्राजील से, हम जहाज को लूटती, हम तुम्हारे लिए मुर्गा लाती, चलो टक, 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 टक। ये चक्कर है। मुर्गों के जहाज अब गायब करे जा रहे हैं और जहाज के जहाज मुर्गों के गायब करे जा रहे हैं। और पायरेट्स ने बोल दिया, सोमालियन पायरेट्स ने, कि बॉस हम डेली मुर्गा खाएंगे। अब डेली मुर्गा खाएंगे तो Maldives के पास कहां से जाएगा? Maldives के पास कुछ है नहीं। यहां पे डेट रिलीफ के लिए former Maldives president Ibrahim Mohamed Solih, Ibrahim Mohamed Solih एक सुलझा आदमी है, नपी तुली बात करने वाला आदमी है और इंडिया के साथ उसके अच्छे रिलेशन थे। उसने इसको बोला है कि भाई तुम जो हो ना, मोहम्मद मुइजू को बोला है कि तुम क्यों फालतू में इमेच्योर एक्ट कर रहे हो।
इतनी उम्र हो गई, अभी भी बचपना तुम्हारा नहीं गया मोहम्मद मुइजू, तुम क्यों ये ड्रामा कर रहे हो? अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी चीजें ढंग की हो जाएं, अगर ढंग की चीजें हो जाएं तुम्हारी, तो तुम्हारी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। चाइना बहुत दूर है, कल जब तुम फंसोगे, कल तुम फंसोगे तो चीन नहीं आएगा, चीन नहीं आएगा, ठीक है, ये उसने बोल दिया है। Solih emphasizes that Maldives' debt challenges are not solely caused by Indian loans, citing that Maldives owes more to China than India. यहां पे सोली ने यह बोला है कि जो Maldives के अंदर एक गलत नैरेटिव बनाया जा रहा है कि इंडिया के लोन ज्यादा है, नहीं, चाइना के लोन bharat से कहीं ज्यादा हैं, यानी कि Maldives ने चाइना से ज्यादा पैसा उठाया है, इंडिया से कम पैसा उठाया है। लेकिन यह बात क्या मोहम्मद muizzu बताएगा किसी को? नहीं, वो उसने छुपा के रखी है, वो चुप बैठा हुआ है। वो कह रहा नहीं यार मैं किसी को नहीं बताऊंगा, सबको यह मानने दो Maldives में कि bharat गलत है यार, bharat गलत है, ये मानने दो। तो दोस्तों जैसे वो पुराना फेमस मुहावरा है ना, जो मैंने एक बार पहले भी बोला था कि चोर चोरी से जाए, मगर कंप्लीट करिए comments में, किससे ना जाए, लिखिए यहां पे। तो दोस्तों ये यहां पे गेम हो गया है और muizzu ने अभी तक bharat विजिट नहीं करा और Maldives वाले कह रहे हैं कि बेटा पापा के यहां तो हो जाते एक बार, तुमने क्यों नहीं विजिट करा इंडिया, जबकि पहले जो भी था प्रेसिडेंट तो सबसे पहले bharat आता था, इसने नहीं करा और इसने पहले बोला कि मैं चाइना के पास जाऊंगा।
पाकिस्तान से बहुत ही बुरी खबर आ रही है, एक और बुरी खबर अगर ये कहा जाए तो सही होगा। इसकी वजह यह है कि बीएलए के पाकिस्तान नेवल बेस पर हमले के चंद घंटों के बाद ही अब खबर ये आ रही है कि पाकिस्तान केपी के प्रोविंस में 6 चाइनीज़ इंजीनियर्स को एक खुदकुश धमाके में मार डाला गया है। तो 6 चाइनीज़ इंजीनियर्स एक खुदकुश धमाके में मारे गए हैं और चाइना की तरफ से एक डिमांड की गई है कि थोरो इन्वेस्टिगेशन की जाए और देखा जाए कि क्या हुआ है। चाइना की तरफ से एक बड़ा सख्त रिएक्शन सामने आ रहा है जिसमें उनकी अथॉरिटीज़ ने एक डिमांड लॉन्च की है और उसमें पाकिस्तान की हुकूमत से ये कहा है कि ये वाकया कैसे हुआ, इसके पीछे कौन है और इसको जो है देखा जाए, थोरो इन्वेस्टिगेशन की जाए। वैसे तो मैं इसके ऊपर ये कहूँगी कि इस सादगी पे कौन ना मर जाए ए खुदा। इसकी वजह यह है कि क्या चाइना ये नहीं जानता कि इस वाक़े के पीछे कौन है?